नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Manisha Dubey मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, राजस्थान में आयुष डिपार्टमेंट में Ayurvedic, homoeopathy एवं यूनानी में compounder एवं Nurse जूनियर्स की वैकेंसी निकली है। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। और ये कंप्लीट 900 से भी ऊपर इसमें वैकेंसी निकली है फ्रेंड्स। तो राजस्थान में Ayurvedic, यूनानी, homoeopathy एवं प्राकृतिक चिकित्सा अधीनस्थ सेवा नियम 1966 के अंतर्गत Ayurvedic, homoeopathy एवं यूनानी विभाग में अंतर्गत विभाग के अधीन compounder एवं Nurse जूनियर ग्रेड के निम्न पदों पर नियुक्ति के लिए सीधी भर्ती हेतु उक्त नियमों में उल्लिखित योग्यताधारी अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन पत्र डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राजस्थान Ayurvedic विश्वविद्यालय जोधपुर की वेबसाइट, ठीक है, इसमें वेबसाइट दिया गया है, इसमें जाकर के आप लोग इसके बारे में डिटेल में जानकारी दे सकते हैं। और यह छः दस दो हज़ार तेईस means six October two thousand twenty three प्रातः दस बजे से ऑनलाइन भरे जा सकते हैं। और इस पद की विशेष जानकारी इधर नीचे दी गई है, जिसमें कि गैर अनुसूचित जनजाति क्षेत्र, इसमें compounder, Nurse एवं जूनियर ग्रेड के लिए है। Ayurvedic विभाग में कितने पोस्ट निकली है, फोर हंड्रेड फिफ्टी सिक्स है, ठीक है। और homoeopathy विभाग में two hundred sixty five and unani में वन सिक्सटी वैकेंसी निकली है, ठीक है। तो और डिटेल में इसके बारे में जानकारी दी गई है कि जनरल के लिए कितनी पोस्ट है, एससी के लिए कितना है, एसटी के लिए कितना है, ठीक है, और B C, M B C and E W S, तो इसके बारे में पूरी जानकारी इसमें दी गई है फ्रेंड्स। तो आप लोग इसके बारे में जा कर के डिटेल में देखिएगा। साथ ही साथ इसमें अनुसूचित जनजाति क्षेत्र के लिए, ठीक है, पहला वाला क्या था, अनुसूचित नॉन अनुसूचित जनजाति क्षेत्र, मतलब जहाँ पे अनुसूचित जनजाति क्षेत्र नहीं है उनके लिए है। और ये अनुसूचित जनजाति क्षेत्र के compounder, Nurse एवं जूनियर ग्रेड के पद के लिए डिटेल दिया गया है। इसमें भी Ayurvedic विभाग में थर्टी नाइन पोस्ट हैं, homoeopathy में ट्वेंटी थ्री है और यूनानी विभाग में है फोर पोस्ट है। मीन्स homoeopathy में कितने टू एटी एट है, ठीक है, पहले वाले और अभी को मिला करके ये जानकारी इसमें दी गई है। और इसमें वैकेंसी के लिए कितना है, सामान्य के लिए कितना पोस्ट है, सामान्य महिला के लिए, विधवा के लिए, ठीक है, बाकी सारी डिटेल इसमें दी गई है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा और देख लेते हैं। ये पूरा फॉर्म भरने के लिए आपको बताया गया है किस तरह से आपको फॉर्म सबमिट करना है, क्या-क्या जानकारियाँ भरनी है उसमें, ठीक है, और क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए इसके बारे में देख लेते हैं अपन, ठीक है। शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए आपकी, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में Ayurvedic नर्सिंग में तीन वर्षीय डिप्लोमा या चार वर्षीय बीएससी Ayurvedic नर्सिंग साथ में इंटर्नशिप, परंतु यह है कि उपरोक्त ऐहिक शैक्षणिक योग्यता जो सीधी भर्ती के लिए नियमों या अनुसूचित में तथा उल्लेखित पद के लिए निर्धारित है, आवेदन की अंतिम दिनांक तक प्राप्त करना अनिवार्य है। साथ ही राजस्थान Ayurvedic नर्सिंग परिषद अधिनियम दो हज़ार बारह राजस्थान Ayurvedic नर्सिंग काउंसलिंग के प्रावधानों के अनुसार अंतिम दिनांक तक रजिस्ट्रेशन कराना जाना अनिवार्य है। वही अभ्यर्थी पद के लिए आवेदन करने के लिए पात्र होगा।
शैक्षणिक अर्हता एवं संबंधी प्रावधान क्या दिए गए हैं? उक्त पद पद की अपेक्षित शैक्षणिक अर्हता, आवेदन करने की अंतिम दिनांक तथा अर्जित योग्यताधारी अभ्यर्थी आवेदन करने के लिए पात्र होगा। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राजस्थान Ayurvedic विश्वविद्यालय जोधपुर में दस्तावेज सत्यापन के समय आवेदन करने की अंतिम दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस मीन्स पाँच सेप्टेम्बर पाँच नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक शैक्षणिक अर्हता अर्जित करने का सबूत देना होगा, अन्यथा वह अपात्र होगा। अभ्यर्थी को आवेदन करने की अंतिम दिनांक तक इंटर्नशिप ट्रेनिंग भी पूर्ण कर लेनी आवश्यक है। पे मैट्रिक एवं अन्य प्रावधान, pay matrix level L ten note, राज्य सरकार के नियमानुसार परिवीक्षा काल में नियमित मासिक वेतन फिक्स पे देय होगा। और आयु सीमा क्या रहेगी इसके लिए? दिनांक एक एक दो हज़ार चौबीस मीन्स एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को न्यूनतम अट्ठारह वर्ष एवं अधिकतम चालीस वर्ष होना चाहिए। किंतु कार्मिक विभाग की अनु अधिसूचना क्रमांक F seven D O P को आप लोग रीड करिएगा। फिर उसके बाद क्या बोले हैं? दिनांक बारह छः दो हज़ार तेईस के अनुसार जो व्यक्ति इकतीस बारह दो हज़ार बीस को आयु सीमा के भीतर था उसे इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस तक आयु सीमा के भीतर ही समझा जाएगा। ठीक है, दिनांक बारह छः दो हज़ार तेईस के अनुसार जो उस डेट में ये निकला था कि जो व्यक्ति इकतीस बारह दो हज़ार बीस मीन्स इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस को आयु सीमा के भीतर रहा हो, यानी चालीस वर्ष के अंदर है, तो उसे इकतीस बारह चौबीस तक आयु सीमा के भीतर ही समझा जाएगा। विभिन्न विभागों अन्य विशिष्ट श्रेणियों हेतु दे हेतु आयु सीमा में छूट के प्रावधान दिए गए हैं। अभ्यर्थी एवं वर्ग एवं अन्य विशिष्ट श्रेणियाँ दी गई हैं इसमें, तो इसको देख लीजिएगा आप लोग। राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों के लिए है। ठीक है, पाँच वर्ष फाइव ईयर्स छूट दी जाएगी। सामान्य वर्ग की महिला के लिए भी पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाओं अभ्यर्थियों को लो दस वर्ष की छूट दी जाएगी। विधवा एवं विधि विच्छिन्न महिला, परित्यक्ता महिला जिसे कहते हैं, उनके लिए क्या रहेगा? विडो या फिर डाइवोर्स वुमन कहते हैं इसे। इनके लिए अधिकतम आयु सीमा नहीं दी गई है। No upper age limit. Explanation क्या है? In the case of widow the she will have to furnish a certificate of death of her husband from the commit competent authority and it is in case of divorce she will have a furnish the proof of divorce. Number five में क्या दिया गया है? रिजर्विस्ट अर्थात प्रतिरक्षा सेवा के कर्मचारी जिनका रिजर्व में स्थानांतरण कर दिया गया हो के मामले में ऊपर वर्णित ऊपरी आयु सीमा पचास वर्ष होगी। ऊपर ऊपरी वर्णित ऊपरी आयु सीमा ऐसे भूतपूर्व कैदी के मामले में लागू नहीं होगी जो अपनी दोष सिद्धि के पूर्व सरकार के अधीन किसी पद पर सब्सटेंटिव तौर पर सेवा कर चुका हो तथा इन नियमों के अधीन नियुक्ति का पात्र था। ठीक है, तो ये सारी डिटेल में जानकारी दी गई है।
और अन्य भूतपूर्व कैदी जो दंडित होने से पूर्व अधिकायु का नहीं था, जो इन नियमों के तहत नियुक्ति के योग्य था, के मामले में कारावास में व्यक्ति की व्यतीत की गई अवधि के बराबर ऊपरी वर्णित आयु सीमा में छूट होगी। इस सेवा में राजस्थान Ayurvedic, यूनानी, Homoeopathy एवं प्राकृतिक चिकित्सा अधीनस्थ सेवा नियम 1966 के किसी पद पर अस्थायी नियुक्ति व्यक्ति यदि प्रारंभिक नियुक्ति के समय आयु सीमा में थे तो उन्हें आयु सीमा में ही समझा जाएगा, चाहे वो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राजस्थान Ayurvedic विश्वविद्यालय जोधपुर के समक्ष आखिरी उपस्थिति के समय उसे समय उसे पार कर चुके हों। यदि वे प्रारंभिक नियुक्ति के समय इस प्रकार के पात्र थे तो उन्हें दो अवसर दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये फुल में जानकारी दी गई है फ्रेंड्स, तो आप लोग इसको जा कर के देखिएगा। ये क्या दिया गया, जो व्यक्ति राज्य सरकार, मुख्यमंत्री बीपीएल जीवन रक्षा कोष, एनएचएम, डॉक्टर सर राधा सर्वपल्ली राधाकृष्णन राजस्थान Ayurvedic विश्वविद्यालय जोधपुर या सरकार द्वारा राजस्थान राज्य में संचालित कोई भी आयुष परियोजना के तहत Ayurvedic, unani, homoeopathy nurse compounder के पद पर लगातार काम कर रहा है, को की गई सेवा के बराबर अवधि में उपयुक्त अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाएगी, जो कि अधिकतम पाँच वर्ष तक की होगी। ठीक है, the upper limit age mention above for the person who is a continuously working as a Ayurvedic, Unani and Homeopathy nurse and compounder in government, Chief Minister BPL Jeevan Raksha Kosh, National Rural Health Mission shall be relaxed by the period equal to the service rendered by him, subject to maximum of the five year. Rajasthan civil सेवा नियम 1988 के अनुसार भूतपूर्व सैनिकों को ऊपरी आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, परंतु यह शिथिल शिथिलीकरण के पश्चात यदि अनुज्ञेय आयु पचास वर्ष से अधिक निकलती है तो ऊपरी आयु सीमा पचास वर्ष लागू होगी। ठीक है, तो ये सारी डिटेल में जानकारी दी गई है फ्रेंड्स। तो इसका लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो इसके बारे में फुल जानकारी आप लोग ले लीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट्स आ रहे थे मेरे पास कि इसकी वैकेंसी कब आएगी मैम, या जब भी आए तो हमको सूचित कीजिएगा करके। तो मेरे को जैसे ही पता चला मैं आप लोग के लिए ये वीडियो लेकर के आई हूँ फ्रेंड्स। तो इस विज्ञापन को आपको इस साइट में फुल डिटेल में जानकारी मिल जाएगी फ्रेंड्स। ठीक है, nursing R A U online dot in में। ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग फुल जानकारी इसमें जा कर के देख लीजिएगा। साथ ही साथ जो विज्ञापन है इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो उसमें आप लोग पूरी जानकारी इसके बारे में रीड कर लीजिएगा, कितनी वैकेंसी है, कैसे फॉर्म भरना है, क्या क्या है। ठीक है, और फॉर्म भरने के अब से बाहर स्टार्ट हो जाएगा सिक्स दस टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से। ठीक है, तो इसको भी ध्यान दीजिएगा। तो आज का वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ फ्रेंड्स।